जैश्री साला सरबालाजी महराज पूरा जरूर देखें और अगर आप इस चानल पर नए हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में बताएं साला सरबालाजी मंदिर राजस्थान के चूरू जिले में स्थित है और जैपूर से इसकी दूरी लगबग 170 किलो मेटर है बाहर से आने वाले सभी स्रतालूं के लिए यहां धरमशालाओं और ठहरने की बहुत ही उत्तम व्यवस्था है पौराणिक कथा अनुसार साला सरग्राम में रहने वाले संत श्री मोहंदाज जी महाराज बालाजी के परमभक्त थे और सद्यव बालाजी की भक्ती में लीन रहा करते थे संत मोहंदाज जी महाराज वैसे तो मुलता सिकर जिले के निवासी थे परंतु अपनी बेहन और भांजे उधरामजी की सहायता के लिए साला सरग्राम में आकर रहने लगे थे क्योंकि उधरामजी के जन्म के कुछी समय पश्चात कानिबाई विध्वा हो गई थी उधर साला सरग्राम से कई सो किलोमीटर दूर नागोर जिले के आसोटा गाउं में जब एक किसान हल जोत रहा था तब उसके हल के नीचे कुछ मसा ठीक उसी समय उसकी पतनी उसके लिट्टी हटाई तो पाया कि ये तो बाला जी की प्रतिमा है फिर दोनोंने श्रद्धा पूर्वक वहीं एक वरिक्ष के नीचे उन्हें प्रणाम कर भोजन में मौजूद चूर्मे का भोग लगाया और तब से बाला जी को चूर्मे की भोग की प्रता का प्रारंब हो गय तत पश्चाद आसोटा गाओं के ठाकुर के स्वपन में आकर बाला जी महाराज ने उन्हें आदेश दिया कि उनकी उस मूर्ती को बैल गाडी में बिठा कर साला सर रवाना कर दिया जाए और उसी वक्त मुहंदास जी के स्वपन में आकर बाला जी ने उन्हें आदेश दिया कि आसोटा ग्राम से आने वाली बैल गाडी जहां भी रुके वहीं उस बैल गाडी में मौजूद प्रतिमा की स्थापना कर दी जाए और तब से लेकर आज तक ये मंदिर लाखो करोडों श्रद्धालूं के लिए श्रद्धाब भक्ती और आस्था का केंद्र बना हुआ है तो चलिए चलते हैं मंदिर परिसर में और दर्शन करते हैं विश्व प्रसिद साला सर बाला जी महराज के मंदिर में प्रवेश करते ही आपके सामान वा जूते चपलों को रखने की निशुल्क व्यवस्था है और साथ ही मंदिर परिसर में मौजूद प्रसाद की दुकानों से आप प्रसाद खरीद सकते हैं मंदिर के मुख्य प्रवेश द्वार से अंदर प्रवेश करने पर जैसे कि आप किसी अलग ही संसार में प्रवेश कर जाते हैं सीधे सामने की ओर साला सर महराज की दाढ़ी और मुचों से सुसजित प्रतिमा अपने देव्य और अलोकिक रूप में सोने वचांदी से निर्मित सिंगासन पर विराजमान है और चारो ओर सोने वचांदी की कलाकृतियां मंदिर परिशर की शोभा को और भी बढ़ा रही है जी ने जब दर्शन दिये थे तब वो हसाधू रूप में आये थे दर्शन करने के पश्चात बाहर आते ही आपको जांटी का व्रिक्ष दिखाई देगा इस व्रिक्ष पर लाल धागा वनारियल बांधने पर भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और बाला जी महर माराज उनके सारे कष्ट हर लेते हैं यहां से थोड़ा और आगे आते ही अखंड दूना जोती जलती रहती है जिसे संत श्री मोहंदास जी महराज ने स्वयम अपने हाथों से जलाई थी और यह तब से अब तक निरंतर जल रही है और ऐसी मानिता है कि दर्शन के पश्चा मात्र से ही आप हर तरह की पीड़ा से मुक्त हो सकते हैं आप इसे जरूर अपने साथ अपने घर पर ले जाएं और अपने पूजा स्थान पर संभाल कर रखें और पास में ही स्थित है आरती हौल जहां बैठ कर आप एक अदबुच शांती का अनुभो करेंगे यहां पर आ आप अनुमान जी का पार्ट वचालिसा पढ़ सकते हैं मंदिर परिसर में ही बच्चों के मुंडन संसकार की व्यवस्था भी है और थोड़ा आगे मंदिर का कार्याले स्थित है मंदिर कार्याले के पास में ही मंदिर कमीटी द्वारा प्रशाद व स्वामणी कराने की व्यवस्था की गई है सालसर मंदिर द्वारा चार प्रमुख तितियों पर उत्सव व मेले का आयोजन किया जाता है प्रथम चैत्र माह की पूर्णिमा को हनुमान जयन्ति दीतिया आश्विन माह में हनुमान जयन्ति तृतिया श्रावन शुकल नवमी को मंदिर का स्थापना दिवस और अंत में पृत्र पक्ष में त्रयोदशी के दिन मोहन दाश जी का शुराद दिवस मनाया जाता है मोहन दाश जी ने जीवित समाधी ली थी जो मंदिर परिसर में ही स्थित है और उसी के बगल में उनकी बहन कानी बाई की समाधी भी स्थित है बाला जी के दर्शन के पश्चात थोड़ी ही दूरी परस्थित अंजनी माता मंदिर के भी दर्शन अवश्य करें जहां बाला जी अपनी माता के गोद में बाल रूप में विराजमान है साला सर्बाला जी महराज आप सभी भक्त जनों का और आपके परिवार जनों का मंगल करें इसी मंगल कामना के साथ आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप जब भी राजस्थान आए तो साला सर्बाला जी के दर्शन अवश्य करने आए अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें तथा चानल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें बहुत बहुत धन्यवाद और आभार आपका बहमूले समय हमें देने के लिए जैस्त्री शाला सरवाला जी माराथ